नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है capital gain statement, profit and loss statement जो है HDFC Securities में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने आईटीआर फाइलिंग के लिए। तो वीडियो देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले जो है HDFC Securities आप लॉगिन कर लो, कोशिश करना डेस्कटॉप मोड में ओपन करना, बेटर ऑप्शन रहेगा। मैं लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने क्लिक किया, user ID, password, date of birth, DD, MM, Y Y Y format में आप पुट कर दो और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। दोस्तों लॉगिन करने के बाद ये आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा। पोर्टफोलियो पे आना है। पोर्टफोलियो पे आने के बाद यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे, देखो जिस भी फाइनेंशियल ईयर का आपको प्रॉफिट एंड लॉस डाउनलोड करना है चूज कर सकते हो। ये 21-22 का है। इसका income tax ITR filing date जो है 31 जुलाई से पहले आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस दिख जाएगा, डिविडेंड इनकम दिख जाएगा, टोटल इनकम यहाँ पे आपको दिख जाने वाला है। इसके बाद लास्ट फाइनेंशियल ईयर का आपको क्लिक करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी होगा यहाँ पे आप देख सकते हो, ये आपको 31 दिसंबर तक इस फाइनेंशियल ईयर 2021 का जो है डेट है 31 दिसंबर तक, तो ये आपको जो है कंपलसरी होगा। जो भी आपका डिविडेंड इनकम होगा वो आपको according to income tax slab जो भी रेट है आपका उससे के हिसाब से पे करना पड़ेगा। टोटल इनकम जो भी है speculative, short term, long term, उसके हिसाब से टैक्स पे करना है आपको। इसके बाद मान लो मैं यहाँ पे आपको किसी भी आपको कहीं भी देखना है तो आप देख सकते हो क्या है नहीं है आपका, कौन सा इनकम है, डिविडेंड इनकम है, कौन सा आपका जो टोटल प्रॉफिट एंड लॉस है, वो आप ऐसे करके देख सकते हो। और डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करना, डाउनलोड हो सकता है। इसका पासवर्ड, जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो होगा आपका आपके नेम का फर्स्ट 3 लेटर अपर केस में और आपका DDMM पासवर्ड है। जैसे मेरा नाम Krishna Murti है तो KRIDDMM टाइप करना और ओपन कर देना, आपका जो है पीडीएफ ओपन हो जाएगा। यहाँ पे एरर आ रहा है, आप ट्राई करना या फिर आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हो वर्ड में, वो हो जाएगा, वो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये आप ऐसे करके जो है आप प्रॉफिट एंड लॉस डाउनलोड कर सकते हो अपने HDFC Securities account से। ये तो हो गया प्रॉफिट एंड लॉस। यहाँ पे आता है Capital Gain Statement, ये भी मेन है आपका, इस पे आप क्लिक करो। यहाँ पे आपको Capital Gain Statement चलाएगा, स्पेकुलेटिव, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, उसके हिसाब से जो है टैक्स पे कर देना। स्पेकुलेटिव मतलब according to income tax slab tax pay होगा, short term 15% plus cess, long term up to 1 lakh rupees equity में फ्री है, उसके ऊपर आपको जो है टैक्स पे करना पड़ेगा 10% प्लस सेस। ये आप यहाँ पे इक्विटी चूज कर सकते हो, इक्विटी, म्यूचुअल फंड, डेरिवेटिव जो भी होगा। म्यूचुअल फंड का इक्विटी में है तो अलग टैक्स होगा, डेट में है तो अलग टैक्स होगा, डेरिवेटिव का as a business income tax calculate होगा। यहाँ पे आपको सब कुछ दिख जाएगा, बॉन्ड्स, एनसीडीज, सब कुछ यहाँ पे जो भी आपको चाहिए ऐसे आप डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, डिटेल्स सब कुछ चला आएगा, आप डाउनलोड कर लेना। सेम पासवर्ड है आपका, फर्स्ट 3 लेटर नेम का, उसके बाद जो है DDMM। मान लो मैं 18-19 का दिखाता हूँ आपको, मैंने चूज किया, यहाँ पे आप देख लो जो भी आपका लॉस गेन होगा देख लेना। यहाँ पे Dividend income according to income tax slab, simple आप सीए को दे दो वो समझ जाएगा क्या करना नहीं करना। तो यहाँ पे आप ऐसे जो है डाउनलोड कर सकते हो capital gain statement, portfolio, profit and loss, capital gain statement download कर लेना। अगर ये डाउनलोड ना हो आपसे तो यहाँ पे जो है वर्ड आप इसको एक्सपोर्ट कर लेना या फिर इसको प्रिंट कर लेना, कंट्रोल पी से आप पूरे पेज को प्रिंट कर लेना। तो सिंपल है, ऐसे करके आप डाउनलोड करो, जो भी टैक्स बनता है आपका वो पे कर दो, बिल्कुल आसान है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और डीमैट अकाउंट लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, वहाँ पर आकर पूछ लेना। Sir social media site Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहाँ भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन करो। तब तक के दोस्तों धन्यवाद।